हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल STUDY MITRA में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Hindi Sahitya के इतिहास से मैं डेली लेके आ रही हूं आपके लिए 20 क्वेश्चन, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसे मैं चुन चुन के लेके आ रही हूं, जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, यहाँ से शुरू हो जाता है कि ठाकुर ठसक के लेखक कौन है। तो ठाकुर ठसक के लेखक कौन है? तो इसके जो लेखक हैं वह हैं ठाकुर जी। कौन है? ठाकुर जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इक्सनामा के लेखक कौन है? तो इक्सनामा के लेखक कौन है? तो इसके जो लेखक हैं वह है बोधा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंगार बतीसी के लेखक कौन है? तो सिंगार बतीसी के लेखक कौन है? तो ये हैं द्विजदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्र प्रकाश के लेखक कौन है? तो छत्र प्रकाश के लेखक कौन है? तो इसके जो लेखक हैं वह है लाल कवि, या लाल कवि की रचना है छत्र प्रकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवराज भूषण शिवा बावनी के लेखक कौन है? शिवराज भूषण और शिवा बावनी दोनों अलग अलग है रचना, तो इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक जो है वह है भूषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर्व सोलह प्रकाश चंडी चरित ये दोनों के रचनाकार कौन है या लेखक कौन है? यह जो रचना है सर्व सोलह प्रकाश और चंडी चरित, इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं गुरु गोविंद सिंह। गुरु गोविंद सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आचार्य शुक्ल जी ने रीति काल या रीति काव्य परंपरा के प्रवर्तक किसे माना है? रीति या कह सकते हैं कि रीति काल के जो प्रवर्तक थे वो कौन थे? तो वो जो हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार चिंतामणि। चिंतामणि का पूरा नाम क्या है? चिंतामणि त्रिपाठी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीति सिद्ध के सर्वश्रेष्ठ कवि कौन हुए? तो रीति सिद्ध के सर्वश्रेष्ठ कवि कौन है? तो रीति सिद्ध के सर्वश्रेष्ठ कवि हैं बिहारी। बिहारी जो है वो क्या है? रीति सिद्ध के सर्वश्रेष्ठ कवि हैं। पिछले वीडियो में हम लोग देखे थे रीति मुक्त कवि जो थे सर्वश्रेष्ठ कवि रीति मुक्त के, तो वो थे घनानंद, और रीति सिद्ध के सर्वश्रेष्ठ कवि हैं बिहारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रस विलास में किसका विवेचन किया गया है? रस विलास एक रचना जो है उसमें किसका विवेचन किया गया है? तो इसमें विवेचन किया गया है रस का, जिसके लेखक हैं चिंतामणि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंगद दर्पण के लेखक कौन है? तो अंगद दर्पण के जो लेखक हैं वह हैं रसलीन। कौन है? रसलीन। रसलीन की यह रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केशव दास ने अलंकार को क्या माना है? केशव दास के अनुसार अलंकार क्या है या केशव दास ने अलंकार को क्या माना है? तो इन्होंने अलंकार को काव्य का प्राण माना है। क्या माना है? काव्य का प्राण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीतिकालीन कवियों की सर्वाधिक प्रिय छंद कौन सा है? तो रीतिकालीन कवियों की सर्वाधिक प्रिय छंद जो है वह है सवैया। सवैया रीतिकाल में बहुत अधिक लिखा गया है और इस काल का यह सबसे प्रिय छंद है, या कहें सबसे अधिक प्रचलित जो छंद है रीतिकाल का वह है सवैया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृत्त विचार के लेखक कौन है? तो वृत्त विचार के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं सुखदेव मिश्र। कौन है? सुखदेव मिश्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहारी सतसई कैसा काव्य है? तो बिहारी सतसई जो है एक मुक्तक काव्य है। कैसा काव्य है? मुक्तक काव्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने बिहारी को कवि नहीं माना? किसने बिहारी को कवि नहीं माना? तो मिश्र बंधु जो थे, मिश्र बंधुओं ने बिहारी को कवि नहीं माना था। यही लोग जो थे वो कब बिहारी को क्या कवि नहीं मानते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्याम स्नेही के लेखक कौन है? तो श्याम स्नेही के लेखक हैं लेखक हैं आलम। और यह जो है श्याम स्नेही, यह एक खंड काव्य है। क्या है? खंड काव्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रस के साक्षात अवतार किसे कहा गया है? रस के साक्षात अवतार जो कहा गया है वह घनानंद को कहा गया है। इसे रस का साक्षात अवतार कहा गया है। इनकी जितनी भी रचनाएं हैं सब में जो है रस मिला, मतलब रस जो है वो मिला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घन आनंद के काव्य में किसकी अभिव्यक्ति मिलती है, या फिर घनानंद के काव्य में किसकी अभिव्यक्ति मिलती है? तो इसके काव्य में जो है प्रेम की अभिव्यक्ति मिलती है। किसकी? प्रेम की। यह जो है एक सच्चे प्रेम कवि के रूप में भी जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोधा का वास्तविक नाम क्या है? तो बोधा का जो वास्तविक नाम है वह है बुद्धिसेन। क्या है? बुद्धिसेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रीति शब्द का सही अर्थ क्या है? तो रीति शब्द का सही अर्थ है काव्यांग निरूपण। क्या है? काव्यांग निरूपण। तो ये थे आज के 20 क्वेश्चन, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल पर नए बने तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और पिछले वीडियो में जो सवाल पूछा गया था तो उस सवाल का बिल्कुल सही जवाब दिया है आप लोगों ने। आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह जवाब देते जाइए और अपने मतलब पढ़े हुए चीज़ों को रिवाइज करते जाइए। तो आज का क्वेश्चन है, आज का क्वेश्चन है कि राम रासो के लेखक कौन हैं? तो राम रासो के लेखक कौन हैं इसको बताना है, यानी इसका आंसर देना है आपको कमेंट बॉक्स में लिख के। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।